Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Shabana and I am here with a new video. So आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं MPPSC की। सो, इसका इसका नोटिफिकेशन आ चुका है एंड uh, जो भी ग्रेजुएट्स हैं उन्होंने जिस भी स्ट्रीम से किसी भी स्ट्रीम या किसी भी और एक रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है then they are eligible for this job. आप किसी भी ईयर के पास आउट हैं, आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। You just need to have a graduation degree. Okay, so MPPSC में बेसिकली दो एग्ज़ाम होते हैं। One is for state service exam, second is for state forest services exam. या सो हम दोनों के बारे में बात करने वाले हैं। सो, यहाँ पर नेम ऑफ पोस्ट है MPPSC state service exam SSE and pre online form for 2022। यहाँ पर Madhya Pradesh Public Service Public Service Commission that is MPPSC has released the advertisement of State Service Exam also known as SSE 2021. Any eligible degree candidates who want to appear in this exam can apply online from 10th January to 9th February. Okay, so आप यहाँ पर हम इम्पोर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। आपका एप्लीकेशन बिगिन होगा 10 जनवरी को 2022, मतलब 10 तारीख से आपको भरना एक स्टार्ट होगा फॉर्म और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं 9 फरवरी 2022 तक, मतलब आपको ऑलमोस्ट एक महीना है आपके पास फॉर्म भरने के लिए। तो जैसे ही 10 जनवरी, अभी 2-3 दिन है, तो आप उसके बाद ये फॉर्म भर सकते हैं MPPSC का। आपको एग्ज़ाम फ़ीस पे करनी है। एग्ज़ाम फ़ीस पे करने का लास्ट डेट भी 9 फरवरी होगा। लास्ट डेट करेक्शन इज़ 11 फरवरी 2022। एग्ज़ाम डेट आपका होगा 24 अप्रैल। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने एग्ज़ाम डेट भी दिया हुआ है और आपका एडमिट कार्ड आपको अवेलेबल होगा 15 अप्रैल को। तो आपको ये सारी इंपॉर्टेंट डेट्स याद रखनी है। अब फीस की बात कर लेते हैं। सो जर्नल और अदर स्टेट वालों का यहाँ पर 500 एग्जामिनेशन फ़ी लगेगा। एमपी रिजर्व कैटेगरी वालों को 250 रुपये एग्ज़ाम फ़ीस लगेगा। पोर्टल चार्ज होगा आपका 40 रुपीज़, जो कि आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। And pay the examination fee through cash at MP online kiosk और debit card, credit card, net banking fee mode only. ठीक है, तो ये सारी यहाँ पर दी गई है। अब मिनिमम एज लिमिट देखते हैं। सो आपको मिनिमम 21 इयर्स ओल्ड होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट है 33 इयर्स फॉर अन।
for uniformed post and maximum age यहाँ पर है 40 years for the other post. And age relaxation extra as per MPPSC pre 2021 exam rules. तो आ, आप इस रूल के हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। यहाँ पर पोस्ट दी गई हुई है कि कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट अवेलेबल है। सो बेसिकली यहाँ पर पूरा जो टोटल वैकेंसी है that are 283 यहाँ पर पोस्ट अवेलेबल हैं। अब जनरल कैटेगरी के लिए 68 है, इसमें ईडब्ल्यूएस के लिए 29, ओबीसी के लिए 89, एससी के लिए 32 एंड एसटी के लिए 65 यहाँ पर वैकेंसी है और टोटल 283 वैकेंसी अवेलेबल है। एंड इसमें एलिजिबिलिटी ये है कि आपका bachelor degree in any stream in any recognise university in India, bachelor degree आपके पास होना चाहिए। सो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सारी ये पोस्ट के नाम के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है, सो आप इसको पढ़ सकते हैं। अब ये सारे सेंटर्स दिए हैं पूरे एमपी में जो सेंटर्स होने वाले हैं। And interested candidate can read the full MPPSC 2021 notification before apply online, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। अप्लाई करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको अप्लाई ऑनलाइन के सामने यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक करना है। ये अभी एक्टिवेटेड नहीं है, ये एक्टिवेट होगी 10 जनवरी को। तो 10 जनवरी को जैसे ही ये एक्टिवेट होगी आप यहाँ पर अप्लाई क्लिक, यहाँ पर अप्लाई नाउ का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पर क्लिक करके फॉर्म भर के अप्लाई कर सकते हैं। अब देखते हैं हम दूसरे एग्ज़ाम को, that is for MPPSC state forest service exam, also known as SFS। Okay, so यहाँ पर आपका जो है Madhya Pradesh Public Service Commission MPPSC has release the advertisement for state forest exam SFS 2021। Any eligible degree candidates who want to appear in this exam can apply online from 10th January to 9th February। और सारा डेट्स यहाँ पर सारी सेम है, बस एग्ज़ाम जो है वो दो होते हैं यहाँ पर, तो ये सेकंड वाला जो फॉरेस्ट के लिए होता है वो वाला एग्ज़ाम है, बाकी सारी डेट्स यहाँ पर सेम है। एंड आपका एप्लीकेशन यहाँ पर 10 जनवरी को स्टार्ट होकर 9 फरवरी को ख़त्म हो जाएगा। आपको अपनी एग्जामिनेशन फ़ी 9 फरवरी तक देनी है। एंड अगर कोई भी करेक्शंस हैं आपके फॉर्म में तो 11 फरवरी तक आपको कराने हैं। एग्ज़ाम डेट सेम है twenty fourth April and admit card भी आपका सेम डेट पे आएगा विच इज़ फिफ्टींथ अप्रैल। अभी इसमें जनरल एंड अदर स्टेट वालों का फाइव फोर्टी रुपीज़ लगेगा, एमपी रिजर्व कैटेगरी वालों का दो सौ नब्बे एंड पोर्टल चार्जेस इसमें फोर्टी रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे। ओके, सारा कुछ यहाँ पर सेम है। यहाँ पर मिनिमम एज लिमिट है ट्वेंटी वन ईयर्स और आपको maximum forty years for assistant conservator.
of forest post. Maximum age आपकी हो सकती है 23 तक फॉर अदर पोस्ट एंड आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा as per MPPSC forest services. तो आप वो देख सकते हैं यहाँ पर टोटल 63 वैकेंसी हैं, जिसमें तीन जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर कोई वैकेंसी अवेलेबल नहीं है, दो ओबीसी के लिए, एक एससी के लिए, दो एसटी के लिए, यहाँ ऐसे करके टोटल आठ पोस्ट हैं। ये फॉरेस्ट रेंज प्रोजेक्ट मैनेजर यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से दी गई हैं, तो आप इसको देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको फिल करने के लिए अप्लाई ऑनलाइन पर जाके यहाँ पर लिंक एक्टिवेट हो जाएगी ऑन टेंथ जनवरी, तो आप यहाँ पर क्लिक करके फॉर्म भर के इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Okay, all right guide, so that's all for today's video. ये था MPPSC का Madhya Pradesh Madhya Pradesh public service commission का तरफ से जो एग्ज़ाम होता है उसके डिटेल्स। लिंक आपको दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं then you can apply for this job. Link will be provided in description box. Okay guys, so that's all for today's video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। And please share our videos and our channel with your friends and do subscribe guys. Thank you.